दोस्तों, क्या आप जानते हो कि हमारे शास्त्र और पुराण के हिसाब से कब भगवान विष्णु का कल्कि अवतार इस धरती पर अवतरित होगा? हमारे शास्त्र और पुराण प्रमाणित करते हैं कि अभी कलयुग चल रहा है, जिसकी आयु चार लाख बत्तीस हजार वर्ष है। कली के पांच हजार नब्बे वर्ष बीत चुके हैं और उसका अभी प्रथम चरण चल रहा है। कलयुग के चौथे चरण में भगवान विष्णु का कल्कि अवतार होगा, जो कलयुग का नाश कर सतयुग की स्थापना करेगा। इसका अर्थ यह है कि भगवान विष्णु का कल्कि अवतार होने में अभी लाखों वर्ष का समय शेष है। यह जगत नारायण और देवी शक्तियों का लीला संसार है। इनके द्वारा बहुत सी लीलाएं रची जाती है, जिनमें सबसे मुख्य है नारायण का अवतार धारण करना। अवतार केवल नारायण धारण करते हैं, ब्रह्मदेव और भगवान शिव नहीं। नारायण जगत के पालक है, धर्म के संरक्षक है। पृथ्वी पर धर्म की स्थापना करना और भक्तों की रक्षा करना उनका प्रथम दायित्व है। इसी दायित्व को निभाने के लिए वो अवतार धारण करते हैं। सतयुग के आरंभ से ही उन्होंने अपने अवतार धारण करने की प्रक्रिया को एक ही प्रतिज्ञा में बांधा है, जिसका उद्घोष उन्होंने गीता में भी किया है। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिं भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। अवतार किसी समय सीमा में बंधा नहीं होता, उसके प्रागत्य के अपने मापदंड होते हैं। नारायण का यह उद्घोष अधर्मी और आसुरी शक्तियों को उनकी ललकार है कि जिस क्षण तुम्हारे अत्याचारों से मेरे द्वारा स्थापित यह मापदंड टूट जाएंगे, जो इस बात का भी प्रमाण होगे कि पृथ्वी पाप के बोझ को और नहीं उठा सकती है तथा मेरे भक्त भी अब और अत्याचार नहीं सह सकते हैं, उसी क्षण मैं समय की सभी सीमाएं तोड़कर अवतार धारण करूंगा। आज के दिन यदि हम चारों तरफ नजर डालें तो हम देखेंगे कि शास्त्रों में कलयुग के चौथे चरण के जो लक्षण बताए गए हैं वो सब इसी प्रथम चरण में ही पूरे होने के करीब आ गए हैं। धर्म, सत्य, दया, क्षमा, पवित्रता, आयु का लोप हो गया है। धनी और पाखंडी ही समाज में श्रेष्ठ हो गए हैं। प्रकृति असंतुलित हो गई है। कहीं अतिवृष्टि, कहीं अनावृष्टि, चारों तरफ आसुरी शक्तियों के प्रहार से हाहाकार मचा हुआ है।
हर आदमी रोगग्रस्त है, वर्ण व्यवस्था समाप्त हो रही है। धन के लिए पुत्र पिता का भाई भाई का प्राण ले रहा है। स्त्रियों में शालीनता और लज्जा का लोप होता जा रहा है। ये परिस्थितियां इस सत्य की ओर संकेत कर रही है कि युगावतार भगवान श्री कल्कि के प्रकट होने का समय नजदीक आ रहा है। इतने कम समय में जो मनुष्य को आज तक नहीं मिला था, कल्कि जी के नाम से प्राप्त हो रहा है। नारायण के रामावतार और कृष्णा अवतार के समय पृथ्वी पर रहते रहते जो भी इस समाज में उन्हें भगवान नहीं माना, उनकी पूजा अर्चना नहीं की, उनके कुछ प्रिय भक्तों, ऋषि और मुनियों को ही ज्ञात था कि वो अवतार है, पर कल्कि अवतार की लीला ही निराली है। अभी वो प्रकट हुए ही नहीं है, पर चारों तरफ उनके मंदिर बन रहे हैं, मूर्तियों की प्राण प्रतिष्ठा, पूजा व अर्चना हो रही है। भक्त जुड़ते जा रहे हैं क्योंकि भक्तों की झोलियां भरती जा रही है, उनकी मनोकामना पूरी हो रही है। इतने कम समय में जो उन्हें आज तक नहीं मिला था, कल्कि जी के नाम से प्राप्त हो रहा है। यह घटना इस बात का प्रमाण है कि हम देवी जगत में कल्कि अवतार हो गया है। स्वप्न, जागृत और वाणी अनुभवों के द्वारा वो भक्तों को संदेश दे रहे हैं। उनकी महाशक्तियां भक्तों की रक्षा के लिए इस जगत के चारों ओर फैल चुकी है। अब केवल प्रागत्य शेष है। प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है। आप कल्कि जी की लीला का अनुभव करना चाहते हैं तो उनके महामंत्र जय कल्कि, जय जगतपते, पग्नपति, जय रमापते एवं बीज मंत्र जय श्री कल्कि, जय माता दी एक एक माला का जाप कीजिए, प्रार्थना के साथ फल समर्पण कीजिए और आप देखेंगे प्रत्यक्ष, स्वप्न, जागृत और वाणी अनुभवों के द्वारा महसूस करेंगे कि श्री कल्कि जी आपके मानस में प्रकट होकर आपको परेशानियों से निकलने का रास्ता दे रहे हैं, आपकी और आपके परिवार की रक्षा कर रहे हैं।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसी ही इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाते रहे। धन्यवाद।